हेलो बच्चों, let's read the question here and the question say that draw and the label the parts of bipinnaria larva. तो इस क्वेश्चन में हमें bipinnaria larva का जो बेसिकली जो स्ट्रक्चर है वो Draw करके लेबल करना है उसके पार्ट्स को। सो क्वेश्चन का की कॉन्सेप्ट क्या होगा बच्चों? क्वेश्चन का की कॉन्सेप्ट होगा स्ट्रक्चर ऑफ bipinnaria larva. तो यहाँ पर अगर हम स्ट्रक्चर के बारे में बात करेंगे तो इसका जो स्ट्रक्चर है कुछ इस तरह से होगा। सो, कुछ यहाँ पे आपको इस तरह के इलोंगेशन स्ट्रक्चर में देखने को मिलेंगे। फिर ये जो है कुछ यहाँ पे जो पार्ट्स है आपको इस तरह से ये थोड़ा सा यहाँ पे आपको इस तरह से पार्ट्स जो हैं वो देखने को मिलते हैं। और यहाँ पे सेंटर में आपको माउथ भी होता है। सो माउथ जो कि बेसिकली प्लेस्ड कैसे होता है अगर हम बात करें तो ये जो है आपका यहाँ कुछ माउथ का भी पार्ट है और यहाँ पे एक जंक्शन है और इस जंक्शन से आपके एक पार्ट्स कुछ यहाँ से इस तरह से इस तरह से कर्व होकर मुड़े होते हैं। अगर बात करेंगे हर पार्ट के बारे में तो ये जो ऊपर का जो पार्ट होता है this is the dorsomedian, this is the dorsomedian arm. इसके बाद अगर बात करते हैं यहाँ पे इस पार्ट्स के बारे में तो ये क्या होगा, ये वेंट्रोमीडियन मीडियन आर्म होगा। इसके बाद ये जो पार्ट है बेसिकली इस पार्ट्स के बारे में जब हम बात करेंगे तो ये जो पार्ट होगा ये कौन सा होगा, यहाँ पर अगर हम इसके बारे में तो ये होगा pre oral arm, this is the pre oral arm. और ये जो पार्ट है this is the dorso lateral arm और ये जो है part this is the mouth, mouth. इसके बाद ये जो पार्ट है आपको बेसिकली यहाँ वाला, so this is the we can say the postero dorsal arm. और यहाँ पे आप जो है ये जो है that is a part of the stomach. And finally ये जो है the last part that is the anus. And यहाँ पे जो स्ट्रक्चर है elongated this is the postero lateral arm, this is the postero lateral arm. और ये जो है पूरा कंप्लीट जो है स्ट्रक्चर है that is of the bipinnaria larva. और बाइपिनेरिया लार्वा के बारे में अगर हम बात करें तो ये लार्वा जो है basically first stage of the larva development है। आपको बेसिकली ये स्टार फिश में लार्वा जो होता है मोस्टली आपको देखने को मिलता है। और इसके बाद का जो स्टेज होता है ना, वो स्टेज क्या होता है, that is the brachiolaria stage. So this is the final answer to the question. Hope you understood it well. Best of luck.